हेलो डियर स्टूडेंट, आज हम बीए पार्ट फर्स्ट के Physical Geography प्रश्न पत्र की बात करेंगे। इसके अंतर्गत हम अर्थ मूवमेंट की बात करेंगे। इसके वीडियो नंबर तीन है सर डियर स्टूडेंट। इसका प्रथम दो वीडियो में हमने वलन, जो पृथ्वी की आंतरिक शक्तियां हैं, बाह्य शक्तियां, उनके संदर्भ में चर्चा की, वलन के प्रकार और उसके संदर्भ में चर्चा की। अब हम इस वीडियो के माध्यम से विभ्रंश और भ्रंश के संदर्भ में बात कर रहे हैं। जब विभ्रंश डियर स्टूडेंट यानी जब पृथ्वी की सतह पर तनाव के कारण क्षैतिज भूसंचलन होता है तो उसमें चट्टानों की सतह चटकने लगती है और इससे बिना स्थान परिवर्तन के ऊपरी तल पर दरारें पड़ सकती है। इसका प्रभाव सिर्फ ऊपरी सतह तक ही रहता है। जब तनाव अधिक बढ़ने लगता है तो चट्टानें निश्चित तल के सहारे टूटने लगती हैं। यदि ऐसी चट्टानें अपना स्थान नहीं बदलेंगी तो वहाँ संधियाँ पड़ जाती हैं। जिस तल के सहारे ऐसी चट्टानें टूटती हैं उसे विभंग तल डियर स्टूडेंट कहा जाता है। जब विभंग तल के सहारे चट्टानों में स्थान परिवर्तन होने लगता है और विभंग एक चट चटक या दरार का प्रभाव गहराई तक होता है तब उस क्रिया को भ्रंशन डियर स्टूडेंट कहा जाता है। भ्रंश डियर स्टूडेंट यानी फॉल्ट, जब तनाव की तीव्रता के कारण चट्टानें टूटकर दूर तक खिसकती हैं या उनमें विस्थापन होता है तो उसे भ्रंश कहा जाता है। होम्स के अनुसार भ्रंश वह विभंजन धरातल है जिसके विरुद्ध चट्टानें अपेक्षित रूप से ऊपर नीचे हो जाती है। जिस सतह या तल के सहारे भ्रंश होता है उसे भ्रंश या विभ्रंश तल कहते हैं और भ्रंश तल किसी भी दिशा में एवं किसी भी कोण पर हो सकता है। भ्रंश से संबंधित निम्न शब्दावलियां का ज्ञान भ्रंश को समझाने के लिए डियर स्टूडेंट आवश्यक है। उत्प्रेक्षित या ऊपरी खंड, भ्रंश तल से ऊपर की ओर उठे भाग को ऊपरी या उत्क्षेपित खंड कहा जाता है। अधक्षेपित या निचला खंड, भ्रंश तल से नीचे की ओर के भाग को निचला अधक्षेपित खंड कहते हैं। शीर्ष भित्ति एवं पाद भित्ति, भ्रंश की ऊपरी दीवार को शीर्ष भित्ति डियर स्टूडेंट कहा जाता है। भ्रंश का आकार, भ्रंश के जिस खंड में भृगु जैसी तेज ढाल भाग पाया जाता है तो उस खड़े ढाल वाले भाग को भ्रंश का आकार डियर स्टूडेंट कहा जाता है। इस चित्र के माध्यम से भी डियर स्टूडेंट उसको समझाया गया है। भ्रंश के प्रकार डियर स्टूडेंट, तो भ्रंश मुख्यतः तल की विविधता एवं वहाँ बनी आकृतियों के अनुरूप विशेष नाम से पुकारे जाते हैं। सरल या सामान्य भ्रंश, किसी क्षेत्र की चट्टान जब भ्रंश तल के सहारे विपरीत दिशा में खिसकती हैं अथवा एक सामान्य भाग भ्रंश तल के सहारे खिसकता है तो उसे सामान्य भ्रंश कहते हैं।
विपरीत या व्यतिक्रम भ्रंश, इसे उत्क्रम या या क्षेपित भ्रंश की भी कहा जाता है। इसमें संपीड़न की क्रिया महत्वपूर्ण है। इस क्रिया में चट्टान में दरार पड़ने के पश्चात दोनों खंड आमने सामने की ओर बढ़ते हैं। इससे चट्टान का एक भाग दूसरे पर छाया हुआ दिखाई देता है। समांतर भ्रंश या सोपानी भ्रंश, जब बिछाव के अतिरिक्त तीव्र संपीड़न की क्रिया बार बार प्रभावी हो तो संपीड़न की अधिकता से वहाँ थोड़ी थोड़ी दूरी पर समांतर भ्रंश तल पर दरारें पड़ेंगी। ऐसे स्थानों पर सीढ़ीनुमा भ्रंशों का विकास होगा और ऐसे भ्रंश की क्रिया अपवाद स्वरूप ही होती है। इसमें कगार बहुत छोटे छोटे डियर स्टूडेंट होते हैं। नमन या नति भ्रंश, जब किसी भ्रंश की क्रिया के समय चट्टानें नमन की दिशा में अर्थात क्षितिज तल के सहारे कुछ डिग्री पर कोण बनाती ही खिसके तो उसे न, नमन भ्रंश कहा जाता है। नति लंब भ्रंश, इसमें भ्रंश तल के सहारे क्षितिज दिशा में ही चट्टानें खिसकती हैं। तिर्यक या तिरछे भ्रंश, ऐसे भ्रंशों का विकास भूकंप एवं ज्वालामुखी प्रभावी क्षेत्रों में अधिक होता है। अपेक्षित भ्रंश या गिरवाखंड, जब संपीड़न का दबाव बहुत अधिक बढ़ जाता है तो चट्टानों का एक खंड आगे बढ़कर भ्रंश तल के आगे उछलकर आगे के चट्टानों पर चढ़ जाता है तो ऐसे भ्रंश का विकास होता है। इसकी अगली अवस्था गिरवाखंड का विकास होती है। डियर स्टूडेंट, इस चित्र के माध्यम से भी डियर स्टूडेंट भ्रंश के विभिन्न प्रकार लंबवत भ्रंश, तिरछा भ्रंश, उत्क्रम भ्रंश, सीढ़ीनुमा भ्रंश, रिफ्ट घाटी और ब्लॉक पर्वत को समझाया गया है। भ्रंश से बनने वाली स्थलाकृतियों की बात करें डियर स्टूडेंट तो उसमें ब्लॉक पर्वत है, दरार घाटी है। ब्लॉक पर्वत में जब भ्रंश किसी, जब भ्रंश क्रिया के द्वारा या तो दरारों के माध्यम का भाग ऊपर उठ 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 जाए अथवा मध्य का भाग स्थिर रहे एवं भ्रंश तल के सहारे दोनों ओर की चट्टानें नीचे की ओर खिसक जाएं तो ब्लॉक पर्वत बनता है। इस प्रकार के पर्वत के दोनों ओर तेज ढाल एवं ऊपरी तल समतल प्राय होता है। इसे जर्मनी भाषा में होस्ट्री कहते हैं डियर स्टूडेंट। इसके यूरोप में वासेज ब्लैक पर्वत और होस्ट पर्वत, संयुक्त राज्य अमेरिका में वासाच श्रेणी में सिएरा नेवादा, पाकिस्तान की साल्ट रेंज इसके विशेष उदाहरण है ब्लॉक पर्वत के। भ्रंश या दरार घाटी, भ्रंश या दरार घाटी के निर्माण में दो समानांतर प्राय भ्रंश काफ़ी दूर तक विकसित होते हैं। इसके बीच का भाग नीचे धंस जाता है। इसी नीचे धसे भाग को भ्रंश घाटी या दरार घाटी के नाम से जाना जाता है। अधिकांशतः ये घाटियाँ अधिक सक्रिय एवं पर्याप्त गहरी होती हैं। विश्व की सबसे लंबी एवं आश्चर्यजनक दरार घाटी इजराइल व जॉर्डन से प्रारंभ होकर पूर्वी अफ्रीका के ऊँचे पठारी भाग की पश्चिमी सीमा पर जाम्बिया तक लगभग 4500 किलोमीटर की लंबाई में डियर स्टूडेंट फैली हुई है। इसमें अनेक झीलें एवं लाल सागर तक भी फैला हुआ है। इसकी भांति राइन नदी की घाटी भी प्रसिद्ध भ्रंश घाटी है और ये बत्तीस किलोमीटर चौड़ी और 320 किलोमीटर डियर स्टूडेंट लंबी है। जर्मनी में राइन घाटी, संयुक्त राज्य अमेरिका में डेथ वैली, जॉर्डन में मृत सागर, ऑस्ट्रेलिया में स्पेंसर की घाटी खाड़ी, भारत में नर्मदा व ताप्ती घाटी, जापान में फोसा मेगमा, जावा व फिलीपींस के ग्रत भ्रंश घाटियों के श्रेष्ठ उदाहरण हैं। भ्रंश कगार डियर स्टूडेंट, भ्रंश कगारों का निर्माण विशेष दशाओं में ऊँचे धरातल के एक ओर भ्रंश एवं धसाव के कारण होता है। भारत में पश्चिमी घाट के किनारे का खड़ा ढाल भ्रंश कगार का ही एक हिस्सा डियर स्टूडेंट माना गया है। भ्रंश घाटी के विकास से संबंधित कुछ विचारधाराएँ भी हैं डियर स्टूडेंट, संपीड़न पर आधारित विचारधाराएँ हैं और दूसरी विलर्ड्स का एक मत है। विलर्ड्स ने अपना मत 1934 में प्रस्तुत किया। उसके अनुसार रिफ्ट घाटी का निर्माण कई अवस्थाओं में होता है। इसमें आमने सामने से क्षति संचलन से बीच का भाग संचलित होकर ऊपर उठ उभार द्वारा ऊपर उठता है। जब संपीड़न बढ़ जाता है तो ऐसे उभार में विभ्रंश व दरार पड़ जाती है। इससे वहाँ दरार घाटी का निर्माण हो जाता है। बहिर्जात शक्तियों की डियर स्टूडेंट बात करें तो जहाँ अंतर्जात शक्तियाँ भूतल पर वलन, भ्रंश, उत्थान एवं धसाव द्वारा विषमताओं का विकास करती हैं, उसी के साथ साथ भूतल पर ही बहिर्जात शक्तियाँ विविध प्रकार से अपक्षय, अपरदन एवं निक्षेपण द्वारा ऊपर उठे हुए उबड़ खाबड़ भागों का समतलीकरण करती रहती हैं। इस प्रकार इन दोनों ही शक्तियों का कार्य एक दूसरे से पूर्णतः विपरीत होते हुए भी एक दूसरे का पूरक एवं समन्वयकारी है, क्योंकि दोनों ही शक्तियाँ समय समय पर पृथ्वी की सतह पर होने वाली असंतुलन की दशाओं को भूसंतुलन की आदर्श स्थिति में लाने का प्रयास करती हैं। अतः जहाँ अंतर्जात शक्तियाँ निरंतर विषमताएँ पैदा करती हैं, वहीं ऐसी शक्ति भागों में एवं अनंतर बहिर्जात शक्तियाँ अपने कारकों, प्रवाहित जल, पवन, हिमानी आदि के माध्यम से पुनः समतलीकरण करती रहती हैं। तो डियर स्टूडेंट, ये पृथ्वी की आंतरिक शक्तियाँ थी, बाह्य शक्तियाँ थी, जिनके माध्यम से धरातल के ऊपर जो भी भूगर्भिक हलचलों के कारण से असमानताएं सर्जित होती हैं, उनको पुनः बहिर्जात शक्तियाँ समतलित करके भूसंतुलन को डियर स्टूडेंट बनाए रखती है। Thank you dear student, निश्चित रूप से आपको ये समझ में आया होगा।